असलाम वालेकुम वैलकम टू देली किचन आज में बनाऊंगी चिकन बॉल चिकन बॉल के लिए मैंने यहाँ पर बॉल लेज चिकन लिया है वो मैं इसमें डाल दूँगे दो से तीन हरी मिर्च लियें वो मैं डाल दूँगे एक कच्टी हुई प्यास वो भी डाल दूँगे कुछ खड़े-ग чистाली लियें वो मैं डाल दूँगे थोड़ा से कटा होँ अरदनिया लिया है वो मैं डाल दूँगे एक ब्रेड लियें वो मैं डाल दूँगे अब मैं इसको ग्रेट कर लोंगी अच्छे से इदेखे मैंने इसे अच्छी से गर्ण कर लिया है, हम मैंसको निकाल लूंगे एक बॉल में इदेखे हमारा कितना अच्छा घरंड हुआ है, मैंने यह आप एक टेवर श्पून नमक लिया है, वो मैंस में डाल दूघी एक आलू लिया है वाइल क्या हूँ वो भी मैस में डाल दूँगी कटा हूँ हरा दनिया लिया है वो मैस में डाल दूँगी अब मैं इन सब चीजों को हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर लूँगी ये देखे हमारा बैटर अच्छे से बन गया है हम भी इसी तरीके से बनाएं बॉल की शेप में हम भी इसी तरीके से सारी बॉल बना लूगी यह देखे हमारी चिकन बॉल बनकर रैड़ी हो गई है कितनी अच्छी बनी है ये मैंने हाँ पर दो टेबल स्पूल मैदा लिया था जिसे मैंने गाड़ा सा गोल बना लिया है यहाँ पर मैंने बारिक वाली सिवईया ली है अब मैं एक बॉल कुलूंगी मैदे में डिप करूंगी अब मैं इस पर सिवयों की कोटिंग कर लूँगी यह देखिए मैंने कितने अच्छे से कोटिंग की है सिवयों की हमें इसी तरीके से सारी बना लेनी है यह देखिए मैंने चिकन बॉल की अच्छे से कोटिंग कर ली है मैंने हाँ पर इस्टिक ली है मैं एक बॉल को लूँगी और मैं इसके अंदर डाल दूँगी दूसरी बॉल को लूँगी वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी मैं तीसरी लूँगी उसको भी डाल दूँगी ये देखिए हमें इसी तरीके से सारी बॉल को ऐसे लगा लेना इस टिक में ये देखिए हमारे चिकन बॉल बनकर रैडी हो गए हैं ये देखिए किसने अच्छे तल लेंगे ये देखिए हमारे वाल अच्छे से गरम हो चुका है चिकन बॉल को इसके अंदर डाल दूँगी मैं चिकन बॉल को इसके अंदर डाल दिया है हमें इसे जोल्डन ब्रांड होने तक इससे फ्राइ करना है ये देखे हमाई रेड ब्रंड हो चुके हैं मैं इसको परट लूँगी ये देखे मैंने इसे पलट लिया है ये देखे हमाई चिकन बॉल अच्छे से फ्राई हो गए अब मैं इने निकाल लूँगी ये देखे हमाई चिकन बॉल बनकर रेड़ी हो चुके हैं ये देखे कितने अच्छे बने हैं मैं इसे एक तोड़ कर भी दिखाऊंगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंदा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें ये कमेंट करके भी ज़रूबा था ये और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें मिलते हैं हम आपको एक अच्छी और नई सी वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज